आपको एक और नए विश्य के बारे में जानकारी देना चाहूंगा आज का जो विश्य है वो है सौथ वेस्ट डिरेक्शन नेरित्य दिशा मैंने पिछले प्रोगाम में आपको दक्षिन दिशा के बारे में जानकारी दे थी कि आपके घर का दक्षिन का भाग फर्ष के लेवल में उचा है और चट के लेवल में उचा है तो आपके यहां किस तरह के वास्तु के परभाव देखने को मिलेंगे, इसके बारे में जानकारी देथी. आज मैं आपको नेरित्य दिशा, South West Direction के बारे में जानकारी देना चाहूँगा. आपका घर चाहे किसी भी दिशा का है आपका अपना घर है, फ्लाइट है, कोठी है या बंगला है उसकी नरिते दिशा को चेक करना है नरिते दिशा का फर्ष का लेवल उंचा है या आपने नरिते दिशा में साथ वेस्ट भाग में, साथ वेस्ट जोन में फर्श का लेवल उंचा किया हुआ है या आपने स्टोर बनाए हुआ है या सौथष्ट के भाग में बेड़ूम बनाया हुआ है तो ये वास्तु के अनुसा अच्छा माना जाता है जब भी जिस भी घर का सौथष्ट का भाग जही होता है यहां पर वास्तुदोश नहीं होता उस घर में हमेशा ही आपसी सम्मन अच्छे बने रहते हैं धन दोलत भी भरपूर होती है और जो घर के बच्चे हैं जो बच्चे शादी के लायक है उनकी शादी भी समय पर होती है और अच्छे परिवार में उनकी शादी होती है इसलिए हमेशा ही साथवेश्ट का भाग सही होना चाहिए, साथवेश्ट के भाग में किसी भी रूप में वास्तुदोश नहीं होना चाहिए आपने अपने घर के साथवेश्ट के भाग को नरित्य दिशा को हमेशा ही फर्ष के लेवल में उचा रखना है चट के उपर साउथवेश्ट के भाग में अकेला कमरा साउथवेश्ट के भाग में बनाते हैं तो इसका भी benefit आपको जरूर मिलता है घर में परिवार में सभी के सम्मंद अच्छे बने रहते हैं पती-पत्नी के भी सम्मंद अच्छे होते हैं और इसी के साथ घर के अंदर धन दौलत भी बरकरार रहती है। अगर आप अपना घर बना चुके हैं और आपका कोई भी काम नहीं बन रहा है। लाश्ट टेस पर आकर आपका काम रुक जाता है। आपके घर में बच्चे शादी के लायक है। उनकी शादी नहीं हो रही है या आपस में संबंद खराब है तो उसके लिए आप अपने घर की साथ वेश्ट के दिशा को चेक करें। आप अपने घर की साथ वेश्ट के भाग का फर्ष का लेवल उचा करेंगे। यह छट के लेवल में साथवेष्ट का भाग नीचा है और साथवेष्ट के भाग में एक कमरा बनाते हैं तो मेरा अपना ये मानना है कि आपके जो काम रुके हुए वो सारे काम बन जाएंगे बच्चों की शादी नहीं हो रही तो बच्चों की शादी हो जाएगी आपसी संबन्द में दिक्कत आ रही है तो आपके आपसी संबन्द भी बहतर हो जाएंगे सिर्फ आपने साथवेश्ट का फर्ष का लेवल सही करना है और छट के ऊपर कमरा बनाना है आप अपने नया घर बनाने जा रहे हैं तो उसमें आपने साथवेश्ट के भाग का हमेशा ही ध्यान रखना है पूरे घर में साथवेश्ट का भाग फर्श के लेवल में हमेशा ही उंचा होना चाहिए ऐसे ही चत के लेवल में भी सबसे उंचा सॉथफवेश्ट का भाग, नेरित्य दिशा सॉथफवेश्ट जोन उंची होनी चाहिए सॉथवेश्ट दिशा जब भी उंची होती है तो घर के अंदर सुरुक्षा भी परदान करती है आपसी समंद भी अच्छे रखती है, परिवर में ठैराव भी बना कर रखती है और जो घर के बड़े बज़ुर्ग है, उनके स्वास्ते के लिए भी बहुत ही अच्छा रहता है इसी के साथ मैं आपको एक खास बात और बताता हूँ जिस घर का साथ वेस्ट का भाग अच्छा होता है, सही होता है, वास्तु दोश नहीं होता है तो उस घर के जो पित्र है, वो भी हमेशा खुश रहते हैं पित्र दोश उस घर के अंदर कभी भी नहीं लगता क्योंकि Southwest की दिशा पित्र की दिशा भी माने गई है आपके घर के अंदर Southwest की दिशा सही है तो आपके घर की पित्र भी हमेशा खुश रहेंगे आपका हमेशा साथ देंगे इसलिए आपको अपने घर की Southwest की दिशा को हमेशा ही सही रखना चाहिए इसमें कोई भी वास्तो दोश नहीं होना चाहिए आपका कोई भी काम नहीं बन रहा है हर तरफ से आप प्रईशान है तो मैं आपको एक बात जरूर कहूंगा आप अपने घर के साथ वेस्ट के बाग में या तो स्टोर नुमा बजन बढ़ाएं या आप फर्ष के लेवर में साथ वेस्ट के बाग को उचा करें या च्छत के उपर साथ वेस्ट के बाग को उचा करेंगे तो मेरा अपना ये मानना है कि आपके सारे काम बनने शुरू हो जाएंगे आप hand to mouth भी होंगे तो भी आपके काम बनने शुरू हो जएएंगे यहां पर कोई भी वास्थ दोष नहीं आने देना है आपको मेरी वीडियो अच्छे लगी तो आप मेरी इस वीडियो को लाइक करें अपने WhatsApp group में और Facebook group में मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके सर्कल में जितने जो भी वेक्ति है इस वीडियो को देखके अपने घर की साथवेस्ट के दिशा को कम से कम सही जरूर कर सकते हैं तो वेक्ति अपना नया घर बनाने जा रहे हैं वो वेक्ति तो अपने घर की साथवेस्ट के दिशा को सही कर ही सकते हैं उस घर में जो बच्चे शादी के लायक है उनकी शादी हो जाएगी सिर्फ साथवेस्ट के भाग को सही करने से इसलिए आप मेरी इस वीडियो को अपने सर्कल में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें आप ये चाहते हैं कि मेरे आने वाली सभी वीडियो आप तक जरूर पहुँचे उसके लिए आप बैल आइकन जरूर दबाए अगले प्रोगाम में मैं आपको वेस्ट यानि पश्चिम दिशा के बारे में जानकारी देना चाहूंगा तब तक के लिए नमस्कार झाल